भारते जन्ता पार्टी पूरी तरा से उसको जानकाली है कि हम कुछ भी करेंगे लेकिन भारते जन्ता पार्टी इस सुनाओं में काम्याब नहीं होगी फैजाबाद लोकसवा छेतर की मिलकीपूर विधानसवा सीट पर उपचनाव होना है लेकिन उससे पहले बीजेपी मिलकीपूर में बड़ा खीला करने में लगी है पहले मुईत खान के मामले में समाजवादी पार्टी को बीजेपी ने जम कर घेरा वही अब सपा सांसत अवधेश परसाद के बेटे अजित परसाद के एक मामले में बीजेपी ने सपा को घेरना शुरू कर दिया है जी हाँ आपको बता दे कि मिलकीपूर उप्चुनाव से पहले सपा परताशी अजित परसाद की मुश्किले बढ़ गई है हाला कि समाजवादी पार्टी ने अभी आपचारिक तोर पर अजित परसाद की नाम का एलान तो नहीं किया है लेकिन ख्यास यही लगाए जा रहे है कि अफदेश परसाद की बेटे अजित परसाद ही मिलकीपूर विधान सवा सीट से उप्चुनाव के परताशी होंगे एक मामले में अजित परसाद की खिलाफ केस दर्ज हुआ है अजित परसाद पर गाली से अपलकर मार्पिट करने और धमकाने का बड़ा आरूप लगाए गया है अफदेश परसाद के बेटे अजित परसाद की मिलकीपूर सीट पर होने वाले उप्चुनाव की तैयारी में लगे है उस बीच उनको बड़ा जटका लगा है पता दें कि अजित परसाद की खلاफ आयुधे की नगर कोटवाली में मुकदमा दर्च किया गया है रवी कुमार तिवारी के तहुरी पर अजित परसाद की खिलाफ केस दर्च किया गया है FIR में अजीत प्रसाद के साथ ही राजुयादव, शिरिकांद राय और 10 से 15 अग्यात लोगों का नाम भी शामिल है अब इस मामले को लेकर सपाईयों में आक्रोश है सपा का कहिना है कि उप चुनाव में बीजेपी हार रही है जिसकी वज़े से बीजेपी सपाई परताशी को फसाने का गाम कर रही है वही सपा ने इस मामले को लेकर बीजेपी पर बड़े आरोप लगा है समाजवादी पार्टी ने एक्स पर लिखा कि आयोध्या में पासी समाज का एक दलित सांसित बन गया भाजपा को ये बात नगवार है सीम योगी के ठाकुर को सपा के दलित पासी ने चुनाव हरा दिया इसलिए अफदेश परसाद के बेटे आजित परसाद के खिलाफ साज़िस से योगी सरकार ने केस दर्च करवा दिया है सीम योगी का ये जातिवात और दलितों पिछलों के खिलाफ के मानसिकता देख ले संपुल दरित पिछला वर्ग पीडिये अब अफदेश परसाद के नेतरतु में एकजुट है और भाजपा योगी को चुनाव हराने के लिए तयार है तो सपा का आरोपे की अजित परसाद के खिलाफ साज़िस के तहत योगी सरकार ने ये केस दर्च करवाया है वैस मामले को लेकर अफदेश परसाद का एक बड़ा बयान सामने आया है जिसमें वो कह रहा है कि ये केस निराधार और जूटा है मिलकी परसीट पर उपचुनाव होने है सापा परमुक अखले इशादव ने मेरे बेटे को चुनाव लने के लिए टिकट दिया है बीजेपी जानती है कि वो मिलकी परसीट नहीं जित पाएगी इसलिए उन्होंने मेरे बेटे के खलाफ आधारहीन मामला दर्च किया है जराब भी सुने अफदेश परसाद ने क्या कुछ कहा है और गलत है सच बात यह है कि मिलकी पूर बिधान सभा में उपचुना होना है और जिसमें हमारा बेटा अजीद परसाद को मानिय अक्रीश यादोजी ने पार्टी के हजारों काज करताओं को काजाले में बुलाकर उनके आमसहमत के अधार पर सरसमत निड़े के अधार पर हमारे बेटे अजीद परसाद को हमारी ओसीट जिसको मैंने 12 जून को सानसत बनने के बाद खाली कर दिया था उस पर चुना होना है और उमीदवार हमारा बेटा है भारते जनता पार्टी पूरी तरा से उसको जानकारी है कि हम कुछ भी करेंगे लेकिन भारते जनता पार्टी इस सुनाओं में काम्याब नहीं होगी बारतिय जन्ता पार्टी बूरीता हारेगी इसलिए मानिय मुख मंती जी ने भी लगातार तीन चार मीटें यहां की है उसका कोई रिस्पांस नहीं है बलकि उल्टा रिस्पांस है एक महीना से एक दर्जन के मंती लगाए गए हैं चुनाओं प्रचार में लेकिन किसी प्रका प्रचार का कोई रिस्पांस नहीं है इनको इस बात की जानकारी है कि जिस तरह से अधेश पुसाद चववन फैजावाद जन्प्रद्य जिद्धा से लोग सभाज चीट जीते हैं और जिसकी चर्चा किवल अजुद्धा फैजावाद उतर देश में नहीं सारी दुनिया म अपने में किस तरह से इन तमाम आरूपों को अब देखना ये होगा कि सपा को इन मामलों से क्या कोई नुकसान होता है कितना डैमेज सपा को इससे होगा ये एक बड़ा सवाल है क्योंकि बीजेपी का पुरा प्रयास है कि उपचुनाव में वो सपा को पढखनी दे और लोकसवा चुनाव की हार का बदला ले जिसको हुआ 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 है